सो हेलो एवरीवन, आप सारे स्टूडेंट जो NEET 2022 दिए होंगे उन सारे बच्चों को आंसर मिल गया होगा, उनकी ओ एम आर सीट मिल गई होगी। होप मैं ये कर रहा हूँ कि आप लोग का अच्छा गया होगा एक्सपीरियंस। प्रैक्टिकली मेरे को बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट मिले हैं जिनके मार्क्स में कोई चेंज नहीं आ रहा है, बट काफ़ी बच्चे ऐसे हैं जिनके मार्क्स में चेंज आ रहा है। कुछ चैलेंज कर रहे हैं, कुछ चैलेंज नहीं कर रहे हैं। कुछ का डाउट है कि चैलेंज करने से क्या एक बच्चा जो चैलेंज करेगा और वो उसका चैलेंज एक्सेप्टेड है तो क्या उन सारे स्टूडेंट को मार्क्स मिलेगा जो उस क्वेश्चन में वही ऑप्शन किए हैं। तो ऐसे सारे मिक्स इस टाइम आप लोग के अंदर इमोशंस चल रहे हैं, एक्सपीरियंस चल रहे हैं। और उन सारे स्टूडेंट को जो अपना वेट कर रहे हैं, अपनी काउंसलिंग, अपना जो रिजल्ट वेट कर रहे हैं, उसके बाद उनके मार्क्स समहाउ you know कम है या हम कह सकते हैं बॉर्डर लाइन पे है, उनको थोड़ा ज़्यादा टेंशन हो रही है। आ, जो बच्चा फर्स्ट अटेम्प्ट में था उसको तो थोड़ा सा एक कह सकते हैं कि रिलैक्स है, because उसको पता है कोई एक चांस और ले सकता है। बट जो सेकंड थर्ड के बाद भी जिनके मार्क्स अच्छे नहीं आ रहे हैं या फिर बॉर्डर लाइन पे हैं, तो उनके लिए रियली बड़ा टफ टाइम है ये। और हम सब विश करते हैं कि कट ऑफ नीचे जाए और उन बच्चों को सीट मिले। इसमें आपको पिछले साल के डेटा से थोड़ी हेल्प मिल सकती है, because result immediate declare होने के बाद हम लोग कंपेयर कर सकते हैं कि लास्ट ईयर के उस मार्क्स पे क्या ऑल इंडिया रैंक थी और इस साल के उस मार्क्स पे क्या ऑल इंडिया रैंक है। इससे हम कंपेयर कर सकते हैं कि परफॉर्मेंस बच्चों का बेटर हुआ है पिछले साल के कंपेयर में या नीचे गया है, और वहां से काफी कुछ क्लियर हो जाता है कि इस साल क्या कट ऑफ जाने वाला है। स्टेट का लोअर कट ऑफ के बारे में ही हम ज्यादा इंटरेस्टेड होते हैं। रही बात अपर कट ऑफ की, तो उसमें बहुत ज्यादा टेंशन नहीं है। उसमें हाँ टेंशन ये होती है कि आपको कौन सा कॉलेज चाहिए। लेकिन आज मैं आप लोग के सामने लेके आया हूं Uttarakhand और उत्तर प्रदेश, इन दो स्टेट के बारे में। इस पे वीडियो मैं बना चुका हूं, बट अभी काफी डिमांड आ रही है। इन दोनों स्टेट के बारे में मैं पिछले साल के last year second round of cut off बताऊंगा। Uttarakhand का सेकंड ही बताऊंगा क्योंकि फर्स्ट के बाद सेकंड डाउन गया था Uttarakhand में, लेकिन UP में फर्स्ट में नीचे गया और सेकंड में एकाएक राइज कर गया। उसके पीछे कई वजहें थी। एक वजह यह भी था कि ऑल इंडिया से लोग यहाँ ऑप्ट कर गए, ऑल इंडिया में अनसर्टेनिटी थी, कॉलेज बहुत दूर मिल रहे थे, अच्छा नहीं मिल रहा था, तो एक रीजन था। फिर हालांकि मॉपअप और स्ट्रे में वो नीचे गया, लेकिन फिर भी फर्स्ट राउंड के बाद एकाएक Shoot कर जाना बड़ा एक डिसअपॉइंटमेंट था उन बच्चों के लिए जिनको फर्स्ट राउंड में नहीं मिला था एक आध नंबर से। तो UP का मैं दोनों राउंड का बताऊंगा, Uttarakhand का second round का बताऊंगा। और आप सबसे रिक्वेस्ट है, फर्स्ट टाइम अगर व्यूअर हो चैनल पे तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, कमेंट जरूर लिखिए। कमेंट लिखने से क्या होता है कि नो कम्युनिकेशन बनता है और हमें लगता है कि आप कम्युनिकेट कर रहे हैं, आप बता रहे हैं हमें कुछ, हमें फीडबैक मिलता है। मुझे फीडबैक चाहिए आप लोगों से कि आप क्या चाह रहे हो, आपके दिमाग में क्या चल रहा है, आपकी प्लानिंग क्या है, कोई इन्फॉर्मेशन हो तो प्लीज शेयर करो। आ, ये इन्फॉर्मेशन जो मैं दे रहा हूँ, हो सकता है इसमें गलतियां हो, मिस्टेक्स हो सकते हैं, because data compilation में कुछ भी गड़बड़ हो गई, कई बार उतना क्लोजली हम नहीं देख पाते हैं, तो वहां पे मिस्टेक हो सकती है। बट आप सबसे मेरा रिक्वेस्ट होगा, अगर ऐसी कोई गलती हो तो प्लीज बताइए, इंटेंशनल नहीं होगा, कोशिश रहती है अच्छी और करेक्ट इन्फॉर्मेशन जाए, बट अगर ऐसा होता है तो प्लीज बताइए। लास्ट ईयर में second round counselling में जनरल का 566 गया था और जनरल गर्ल का, लड़कियों का 568 गया था। तो पहली बात मैं क्लियर कर दूं, गर्ल्स के नाम पे कोई बेनिफिट नहीं होने वाला है। कई बच्चे मुझे पूछते हैं कि इतना नंबर है गर्ल्स कैटेगरी में क्या हमें मिल सकता है। गर्ल्स कैटेगरी एक हॉरिजॉन्टल रिजर्वेशन सिस्टम है और लड़कियां सिर्फ ज्यादा रहती हैं इसलिए फायदा नहीं होता। IIT में गर्ल्स कैटेगरी का फायदा होता है क्योंकि वहां लड़कियां कम अपीयर करती हैं। S C D P W defence personnel what 152 marks पे श्रीनगर में एडमिशन लिया था लास्ट। अनरिजर्व पीडब्ल्यूडी 154 जीएमसी Haldwani में एडमिशन लिया गया था और 154 मार्क्स है, कितने कम मार्क्स अब समझ लो। अनरिजर्व ऑर्फन कैटेगरी में 251 में GDMC Doon, government MedicalCollege Doon में एडमिशन लिया गया था। अनरिजर्व फ्रीडम फाइटर में 361 पे जीडीएमसी दून में मिला था। एसटी ओपन कैटेगरी 388 पे Almora मिला था। एसटी वुमेन कैटेगरी 423 जीडीएमसी दून में मिला था लास्ट। second round में SC women category 401 Almora, SC open category women open category 402, 402 Almora, ward of Kashmiri migrant open में 484 Almora में मिला था। EWS open 533 Almora, EWS girl 533 Almora. उसके बाद OBC DPW 542 Srinagar, OBC women category 546 Almora, OBC open category 551 Almora और अनरिजर्व डीपीडब्ल्यू Almora 546। और आपको पता है अनरिजर्व ओपन, ओपन में 566 Almora गया था। जो बच्चे ने 566 स्कोर किया था उसने Almora में एडमिशन लिया। और अनरिजर्व गर्ल कैटेगरी 566। अगर ट्रेंड यही रहता है जो है, मतलब जिस जो हमें ओवरऑल फीडबैक मिला है कि पेपर टफ था, लोगों ने एक्सपेक्टेशन से नीचे स्कोर किए हैं एक्सेप्ट अ फ्यू, तो उस हिसाब से कट ऑफ में आप 2 से 5 नंबर का ड्रॉप देख सकते हैं without any seat increment. Seat increment होता है तो थोड़ा और चेंज आप देख सकते हैं। तो ये एक एक्सपेक्टेड आप कर सकते हो फिलहाल के लिए। मैंने हालांकि उसका कट ऑफ का एक अलग सेपरेट वीडियो बनाया हुआ है, लेकिन इसमें भी मैं, क्योंकि इसमें आ, मैं यही बताना चाह रहा हूं, तो पिछले बताना चाह रहा था कि पिछले साल की अपेक्षा इस साल अगर आप इसको देखते हो तो आप यहाँ पे 2 से 5 नंबर का ड्रॉप एक्सपेक्ट कर सकते हो आ, सभी कैटेगरी में। S C S T category में थोड़ा और ड्रॉप एक्सपेक्ट कर सकते हो, लेकिन ओवरऑल ऊपर नहीं जाने के चांसेस हैं, यानी 566 से नीचे ही रहने के चांस है, ऊपर जाने के चांस नहीं है। किसी छोटी कैटेगरी में ऐसा हो सकता है, डीपीडब्ल्यू में हो सकता है, माइक कश्मीरी माइग्रेंट में हो सकता है, लेकिन जो मेजर कैटेगरी होते हैं, जो वर्टिकल रिजर्वेशन सिस्टम होते हैं, general, OBC, SC, ST, EWS, इसमें ड्रॉप ही होने के चांसेस हैं, नीचे ऊपर जाने के चांस नहीं। ईडब्ल्यूएस में ऊपर जाने के चांस हो सकते हैं, इसको देखा जाएगा। ईडब्ल्यूएस में थोड़ा सा एक पंगा भी है गवर्नमेंट का कुछ, वो अभी जैसे कुछ आएगा मैं बताऊंगा। अभी फिलहाल आपको रिजर्वेशन मिल रहा है ऐसा सोच सकते हैं आप। अब मैं आपको बताने वाला हूं उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश में हम लोग दोनों कैटेगरी देखें, मतलब राउंड वन का भी मैं आपको कट ऑफ बताने वाला हूं। इनफैक्ट मेरे पास वो भी लिस्ट है जहां पे वो बच्चा, कौन सा बच्चा है और वो बच्चा किस कॉलेज में एडमिशन लिया है, तो पूरा मैं यहाँ पे नहीं दे रहा हूं, लेकिन फिर भी काफी इंफॉर्मेशन दे देता हूं मैं। एसटी कैटेगरी में two forty one S T O P लिखा हुआ है, आ, उसमें टू फोर्टी वन मार्क्स पे एडमिशन हुआ है एक बच्चे का एटा में, और इस बच्चे की ऑल इंडिया रैंक थी four lakh fifty nine thousand six thirty five. उसके बाद एसटी गर्ल का है टू फिफ्टी फोर, इस बच्चे ने एडमिशन लिया प्रतापगढ़ में, इस बच्चे की रैंक थी फोर, ये राउंड वन की बात कर रहा हूं, four thirty two four one one. उसके बाद अनरिजर्व फ्रीडम फाइटर, इस बच्चे ने टू सिक्सटी वन मार्क्स पे एडमिशन लिया और ये एटा में एडमिशन लिया। एस सी एन सी है, एन सी मैं थोड़ा सा समझ नहीं पा रहा हूं, नॉन क्रीमी तो इसमें नहीं होता, आप लोग मुझे बताइएगा, करेक्ट करिएगा। टू सिक्सटी एट मार्क्स पे इस बच्चे ने एडमिशन लिया अंबेडकर नगर में। उसके बाद बीसी ओबीसी क्लास में फ्रीडम फाइटर में three lakh fifty five thousand five eighty seven rank पे जिस बच्चे, जिस बच्चा, जो बच्चा था उसके मार्क्स थे टू नाइनटी फोर और उस बच्चे ने एडमिशन लिया मिर्जापुर MedicalCollege में। उसके बाद टू नाइनटी फोर मार्क्स पे बीसी बैकवर्ड फ्रीडम फाइटर मैं आपको बता चुका हूं। फिर एससी कैटेगरी में एक्स सर्विसमैन थ्री जीरो सेवन पे मिर्जापुर में एडमिशन लिया गया। फिर उसके बाद थ्री नाइनटी सिक्स मार्क्स पे ओबीसी एनसी, एनसी मैं थोड़ा नहीं समझ पाया हूं ना, तो मैं इतना टाइम लगा कि आप लोग सर्च कर लेना और कमेंट में बताना एनसी क्या है। थ्री नाइनटी सिक्स पे एडमिशन लिया है जौनपुर में बच्चे ने। फिर उसके बाद अंकित कुमार एसटी कैटेगरी में एक्स सर्विसमैन है, इन्होंने एडमिशन लिया थ्री नाइनटी एट मार्क्स पे, इनकी रैंक एक लाख पंचानवे हजार थी के आसपास। मैं स्क्रीन पे भी कोशिश करूंगा कि ये हमारे डिजाइनर साहब इसको लिख दें। इस बच्चे ने लखनऊ में एडमिशन लिया। उसके बाद फोर थर्टी वन मार्क्स पे E W N C, E W S category में एनसी में फोर थर्टी वन मार्क्स पे एडमिशन हुआ है।
उदयराज जी का, उदयराज सिंह फादर का नाम था, बच्चे का नाम अहम सिंह है। उसके बाद एससी ओपन कैटेगरी में 454 पे एडमिशन हुआ फर्स्ट राउंड में, 454 पे एडमिशन हुआ फर्स्ट राउंड में एससी ओपन कैटेगरी। और उसके बाद एससी गर्ल्स में 454 पे देखो कोई मार्क्स का चेंज नहीं आया। इस बच्चे ने एडमिशन लिया गाजीपुर में, दोनों बच्चों ने गाजीपुर में एडमिशन लिया। रैंकिंग 1,29,331 से लेके 394 तक, 331, 430, 454 मार्क्स ही थे। आ, तो मैं अगर गलत बोल गया हूँ फिर से बोल देता हूँ। 431 पे ई डब्ल्यू एन सी इनको लास्ट में एडमिशन मिला। एस सी ओपी कैटेगरी में आया 454 मार्क्स पे एडमिशन मिला और एससी गर्ल्स में 454 दोनों सेम मार्क्स पे मिला। अनरिजर्व एनसी कैटेगरी में 457 और उसके बाद unreserved ex employee ex serviceman पे 591 पे एडमिशन मिला। ओबीसी ईएक्स एक्स सर्विसमैन 597 पे एडमिशन मिला। ओबीसी ओपी में 597 पे एडमिशन मिला। ओबीसी गर्ल्स में 597 पे एडमिशन मिला, कोई चेंज नहीं आप देख रहे हो इसमें। ओबीसी गर्ल्स में 598 पे एडमिशन मिला, there is no change almost. EWS EX में 599 पे एडमिशन मिला और उसके बाद अनरिजर्व ईडब्ल्यूओपी में ईडब्ल्यू गर्ल में 599 में एडमिशन मिला। अनरिजर्व ओपी में 601 में एडमिशन मिला, मतलब एक ओपन कैटे-, ओपन कैटेगरी में 601 पे फर्स्ट राउंड में। अनरिजर्व गर्ल को 602 पे मिला, जिन्होंने गर्ल कैटेगरी से लिया। गर्ल्स लड़कियां जनरल कैटेगरी ओपन कैटेगरी से भी अनरिजर्व में ले सकती हैं। तो 601 और 602 जनरल का कट ऑफ गया, 602 लड़कियों के कैटेगरी में, 601 जनरल कैटेगरी में गया UP का फर्स्ट राउंड में। और आप देख सकते हो रफली मैं बता सकता हूं 599 ओबीसी कह सकते हो, ईडब्ल्यूएस कह सकते हो, ईडब्ल्यूएस एक्स एम्प्लॉय 598 गया, जनरल का 601 602 कह सकते हो, 601 गया जनरल किसी भी का अनरिजर्व का, ओपन कैटेगरी में गर्ल्स का 602 गया और ओबीसी 597 598 डिफरेंट डिफरेंट कैटेगरी में ऐसे गया। एक्स सर्विसमैन 597, तो 597 से लेके 601 2 तक जन, ओबीसी और जनरल और ईडब्ल्यूएस का एडमिशन इसी के बीच में हुआ। तो ये क्लियर हो गया आप लोग को। अब आ जाते हैं second round. Second round of counselling में कट ऑफ एकदम ऊपर चला गया और ये अनएक्सपेक्टेड गया। इसमें क्या है, अनरिजर्व फिजिकली हैंडीकैप्ड 135 का ये नीचे आया, एससी एनसी में 170 गया, अंबेडकर ने इसने फतेहपुर में एडमिशन लिया, इसने अंबेडकर नगर में लिया, अनरिजर्व फिजिकली हैंडीकैप्ड ने मेरठ में लिया। उसके बाद 173 पे बी, ओबीसी पीएच को मिला फतेहपुर, 187 ईडब्ल्यूएस पीएच को मिला झांसी में, EW freedom fighter 200 marks पे मिला कानपुर में। यहाँ सब में ड्रॉप देखने को मिला, बट मेजर जो मेन कैटेगरी है उसमें इंक्रीज कर गया। उसके बाद एससी फिजिकली हैंडीकैप्ड लखनऊ में लिया इन्होंने 243 मार्क्स पे, और एसटी ओपन कैटेगरी में 296 पे एडमिशन लिया साजा, सा, saharanpur में। saharanpur का वो कॉलेज भी एससी एसटी में ज्यादा सीटें हैं। उसके बाद एसटी ओपी में saharanpur बोल दिया मैंने। एससी पीएच उसने लखनऊ में लिया 243 पे। उसके बाद एससी एक्स सर्विसमैन लिया 438 पे saharanpur में। उसके बाद 453 में एससी ओपन कैटेगरी आया सिद्धार्थनगर में। 475 में एससी जनरल कैटेगरी में फिरोजाबाद में, आ, फिरोजाबाद या 575। उसके बाद अनरिजर्व एक्स एम्प्लाई 598 गया, यहाँ पे भी लगभग वही था पिछले फर्स्ट राउंड वाला ही। अब देखो ओबीसी एक्स सर्विसमैन 606 चला गया, यहाँ बढ़ गया। उसके बाद आ गया ईडब्ल्यूएस ओपन कैटेगरी 607, यहाँ बढ़ गया। उसके बाद ओबीसी जनरल कैटेगरी 613 हो गया, यहाँ काफी बढ़ गया। उसके बाद अनरिजर्व जनरल कैटेगरी 613 हो गया, यहाँ भी बहुत बढ़ गया, 613 पहुँच गया। उसके बाद अनरिजर्व गर्ल लड़कियों का 614 पहुँच गया। ईडब्ल्यूएस गर्ल्स 645 पे बच्चे ने एडमिशन लिया लखनऊ में, और ओबीसी गर्ल्स 651 पे second round में एडमिशन लिया लखनऊ में केजीएमयू में। तो इतना राइज कर गया, केजीएमयू का second round तो 651 पे चला गया। तो ये था पूरा ओवरऑल। अब यू अच्छा, इसके बाद जब मॉपअप राउंड हुआ, इसके बाद जब आ, आ, एक स्ट्रे राउंड हुआ, वहाँ पे डाउन हुआ, तो UP में 595 से प्लस बच्चे तो एश्योर हो सकते हैं जनरल कैटेगरी के, इनको इतना मिलना चाहिए मेरे हिसाब से। आ, मेरा और हर कैटेगरी में 5-10 नंबर नीचे जा सकता है, कुछ कुछ कैटेगरी में ऊपर जा सकता है। फिजिकली हैंडीकैप्ड हो गया, फ्रीडम फाइटर, एक्स सर्विसमैन, यहाँ के बारे में प्रेडिक्शन बहुत कम होता है, सीटें बहुत कम होती हैं, लोग भी बहुत कम होते हैं। तो लोग भी बहुत कम होते हैं, तो इस बार अगर लोग बढ़ गए हैं थोड़े से भी तो यहाँ पे दिक्कत आ जाती है। तो it was all about you know counselling process के लिए कट ऑफ का मैं एक बार अलग वीडियो बना चुका हूँ। बॉर्डर लाइन वाले बच्चे थोड़ा सा you know preparation अपनी स्टार्ट कर सकते हैं। अगर इस साल वो चाहते हैं कि एक साल और पढ़ना तो पढ़ाई शुरू कर दें, क्योंकि उनका काफी नुकसान होता है। एक्सपेक्टेशन जो उनके अंदर एक्सपेक्टेड, एक्सपेक्टेशन जो है वो उनको बहुत दिक्कत कर देती है, बाद में मिलता नहीं है तो बहुत परेशान हो जाते हैं। और उनको आखिरी से बच्चों को आखिरी राउंड तक जाना पड़ सकता है, और आखिरी राउंड तक जाने का मतलब हुआ कि काफी 2-3 महीने का वेट करना पड़ सकता है। तो मेरा सबसे यही है कि जो बॉर्डर लाइन पे बच्चे हैं वो अपनी पढ़ाई स्टार्ट कर दें प्लीज। और इस बार कट ऑफ नीचे जाना चाहिए आइडियली, काफी हद तक तो पता चलेगा रिजल्ट निकलने के बाद, बट मेरा अपना व्यू है कि 5 नंबर नीचे जा सकता है UP में कट ऑफ जनरल का, और ओबीसी ईडब्ल्यूएस में भी इतना ही, और एससी एसटी थोड़ा सा और। ये मेरा ऑब्जर्वेशन है, देखते हैं क्या होता है, it may change. असली चीज तो तब पता चलेगी जब रिजल्ट आ जाएगा। So thank you very much, all the very best.